Hello friend's, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं All in One Help. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Beltron के डाटा एंट्री ऑपरेटर की ज्वाइनिंग के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Beltron की ओर से अब औफर लेटर आने शुरू हो गए हैं। फिलहाल दोस्तों सभी विभागों की ओर से औफर लेटर आने शुरू हो गए हैं, जैसे कि NCC से और आपका पंचायती राज विभाग यानी DPRO से और एक्साइज विभाग की ओर से भी आपको औफर लेटर मिलने शुरू हो गए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि वीडियो से जुड़ी और Beltron से जुड़ी तमाम नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए हो तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे भी कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। दोस्तों, हाल ही में NCC और एक्साइज विभाग की ओर से अधियाचना Beltron को भेजी गई थी, जिसमें अब सभी को औफर लेटर भी आने शुरू हो गए हैं, जैसा कि DPRO की ओर से भी औफर लेटर आने शुरू हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ दोस्तों स्क्रीन पे कि NCC डिपार्टमेंट की ओर से औफर लेटर मिलने शुरू हो गए हैं, जो कि सहरसा डिस्ट्रिक्ट से आए हैं। दोस्तों, बहुत से डिस्ट्रिक्टों से औफर लेटर मिल रहे हैं NCC डिपार्टमेंट में। यहाँ आप देख सकते हैं ये पटना से औफर लेटर आया हुआ है। दोस्तों, अगर आप सभी को अगर औफर लेटर मिलते हैं तो आप उसे एक्सेप्ट कर लें। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें औफर लेटर मिलते हैं, उन्हें मनपसंद डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलता है तो वो औफर लेटर को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं। दोस्तों, ऐसी गलती ना करें। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आपको और लंबा इंतज़ार करना पड़ जाएगा। मालूम चले कि आपको आपका मनपसंदीदा डिस्ट्रिक्ट मिले या ना मिले, अगर मिले भी तो बहुत लेट से। इसलिए दोस्तों, अभी अगर आप ज्वाइनिंग करना चाहते हैं तो अभी किसी भी विभाग से, डिस्ट्रिक्ट से आपको औफर लेटर मिलते हैं तो आप एक्सेप्ट करें और ज्वाइनिंग करें। दोस्तों, बहुत से ऐसे मित्र हैं जो अभी तक किसी भी ज्वाइनिंग लेटर, औफर लेटर को एक्सेप्ट नहीं किए हैं, क्योंकि उन्हें मन पसंदीदा डिस्ट्रिक्ट नहीं मिला है। तो ऐसी गलती ना करें। यहाँ आप देख सकते हैं कि बिहार NCC डिपार्टमेंट की ओर से औफर लेटर मिले हैं, जो कि पटना डिस्ट्रिक्ट के लिए है। पिछला सहरसा से आया था। और पंचायती राज विभाग और अधिकारी यानी कि मद्य निषेध विभाग यानी कि सभी विभागों से अब औफर लेटर मिलने शुरू हो गए हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको औफर लेटर मिलते हैं, उसे एक्सेप्ट करने के बाद आपके डैशबोर्ड पे क्या चेंजेस होते हैं। दोस्तों, यहाँ जो एक्शन बटन आप देख रहे हैं वो एक्शन बटन का कलर चेंज होते रहता है। जैसे ही एक्शन बटन का कलर ब्लू हो जाएगा, आपको एक से दो वीक के अंदर आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा, यानी कि आपको उर्मिला की ओर से कॉल और मैसेजेस आने शुरू हो जाएंगे ज्वाइनिंग के लिए। दोस्तों, आपको उर्मिला जाकर कलेक्ट करना होगा अपना ज्वाइनिंग लेटर। उसके लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स साथ लेकर जाना होगा, ओरिजिनल और जीरोक्स कॉपी भी। तो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगा कि कौन-कौन से पेपर आपको उर्मिला ऑफिस लेकर जाने होंगे अगर आपको कॉल और मैसेजेस आ रहे हैं उर्मिला से। तब आपको ज़्यादा कुछ पेपर की आवश्यकता नहीं है, फिर भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा कौन-कौन से पेपर आपको रखने होंगे। आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि आपके लिए Beltron से जुड़ी तमाम नोटिफिकेशन लाता रहूं, जानकारी लाता रहूं। हमारे चैनल पे यूं ही बने रहिए। Thank you दोस्तों।